Hi guys, once again welcome back to my channel. I hope you all are doing good. अगर आप भी उत्तराखंड ओपन यूनिवर्सिटी के स्टूडेंट हैं और अपना रिजल्ट सर्च कर रहे थे और इवन आप सभी लोगों ने चेकआउट करा होगा कि इससे पहले ऑफिशियल वेबसाइट पर भी ये आपका BACK का रिजल्ट अपडेट नहीं किया गया था। हालांकि फर्स्ट ईयर कोर्स का रिजल्ट अपडेट कर दिया गया था, लेकिन BACK वाले स्टूडेंट काफ़ी चिंतित थे कि हमारा रिजल्ट कब आउट हो गया। तो इसी के बारे में आज की वीडियो हमारी होने वाली है। करंट रिजल्ट स्टेटस के बारे में हम बात करेंगे उत्तराखंड ओपन यूनिवर्सिटी का। सो हाल फिलहाल में उत्तराखंड ओपन यूनिवर्सिटी की ऑफिशियल वेबसाइट पे आप लोगों का रिजल्ट प्रदर्शित कर दिया गया है। BACK का हो चाहे मेन कोर्सेज का हो, उत्तराखंड ओपन यूनिवर्सिटी ने आपके डिफरेंट डिफरेंट कोर्सेज वाइज आपके रिजल्ट अनाउंसमेंट कर दिए गए हैं BACK, MAIN व IMPROVEMENT स्टूडेंट के लिए। सो BA की अगर मैं बात करूं, BA के अगर आप BACK के स्टूडेंट हैं तो BACK का भी आपका रिजल्ट अनाउंसमेंट कर दिया गया है BA 2021 कोर्स का। तो आज की इस वीडियो के अंतर्गत हम बात करेंगे किस तरीके से आपको अपना रिजल्ट डाउनलोड करना है। डाउनलोड रिजल्ट फॉर मार्च 2023 पर आपको क्लिक करना होगा। यहाँ से रेगुलर के बजाय आप BACK पेपर सेलेक्ट करेंगे और BACK पेपर के बाद आपका यहाँ पे सितंबर 2022 सेशन रहेगा और यहाँ से आपको सिलेक्ट करना है BA 2021 course. After that आपको यहाँ से सिलेक्ट करना है आपका फर्स्ट ईयर और यहाँ पर इनरोलमेंट नंबर एंटर करना है आपको। आफ्टर that आपको डेट ऑफ बर्थ अपना यहाँ पर एंटर करना होगा। गेट रिजल्ट पर जैसे आप क्लिक करेंगे तो आपके पास आपका रिजल्ट डाउनलोड होके आ जाएगा। वो डाउनलोड रिजल्ट पर जैसे आप क्लिक करेंगे आपके पास रिजल्ट डाउनलोड होके आ जाएगा। इस तरीके से आप अपना BACK का रिजल्ट भी डाउनलोड कर सकते हैं। BA 2021 कोर्स के जितने सारे स्टूडेंट हैं अपना BACK का रिजल्ट आप लोग डाउनलोड करके सेव करके रख सकते हैं। वो रिजल्ट एनालिसिस जरूर करें कि आपको किस तरीके से विश्वविद्यालय के अंतर्गत मार्क्स दिए गए हैं।
वेल, अगर आप अपना BACK का रिजल्ट चेकआउट कर रहे होंगे तो दिसंबर 2022 आफ्टर BACK आपका शो करेगा, because आपने BACK फॉर्म फिल करके अपना एग्जामिनेशन क्लियर करा है, तो that means कि आफ्टर BACK आपका रिजल्ट शो करेगा। Alright, but don't worry, degree में ये शो कर, नहीं करता है, सो आपको ज़्यादा टेंशन लेने वाली कोई बात नहीं है। ओके वेल, अब मैं यहाँ पे क्लियर करना चाहूँगा कि अगर आपने BACK के साथ अपना एग्जामिनेशन क्लियर करा है, यानी BACK फॉर्म फिल के साथ अपना क्लियर करा है, तो आफ्टर BACK आपका सी स्टार शो करेगा। That means ये रिप्रेजेंट कर रहा है कि आपने आफ्टर BACK अपना सब्जेक्ट क्लियर करा है। ओके, इस तरीके से आप लोग अपना सब्जेक्ट वाइज अपना मार्क्स चेकआउट कर सकते हैं। यहाँ पर कुछ लीजेंड्स दिए गए हैं। सी that means complete होता है और क्लियर होता है, अगर that means कि आप अपना एग्जामिनेशन आपने पास कर रखा है। साथ में यहाँ पर T S that means theory assignment और practical P R, V V, viva, P T project, C complete and C not clear. Not clear के काफ़ी सारे रीज़न होते हैं और या तो आपकी थ्योरी में मार्क्स कम है, आप पास नहीं कर पाए हैं, या फिर असाइनमेंट में मार्क्स कम है, आप पास नहीं कर पाए हैं। आपको ये रिजल्ट एनालिसिस करना होता है। इसके रिलेटेड मैंने काफ़ी सारी वीडियोस अपने चैनल पर पब्लिश करी हुई हैं, आप लोगों ने चेकआउट नहीं करी हैं तो चेकआउट कर सकते हैं, या फिर आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप्स को ज्वाइन कर सकते हैं, वहाँ पर इसकी अपडेट शेयर कर दी गई हैं। U F M that means unfair means आपने एग्जामिनेशन में चीटिंग करते हुए पकड़े गए हैं, तो that means आपके रिजल्ट में यू एफ एम शो करेगा।
साथ में आरडी है, डब्ल्यूजी है विद ग्रेस, और विद ग्रेस को हटाने के लिए आप IMPROVEMENT FORM जल्द से जल्द इस पर्टिकुलर डेट के अंतर्गत फिल कर सकते हैं, बिकॉज आज लास्ट डेट है। अदरवाइज़ आपको नेक्स्ट टर्म एग्जामिनेशन में आ, मौका नहीं मिलता है इम्प्रूवमेंट हटाने के लिए, यानी विद ग्रेस हटाने के लिए और मार्क्स को अच्छे से इम्प्रूव करने के लिए। बट BACK वाले IMPROVEMENT FORM नहीं फिल कर सकते, ये बात भी ज़रूर ध्यान रखना। जो MAIN का जिनका रिजल्ट आया है स्टूडेंट्स का फर्स्ट अटैम्प्ट में ही जिन्होंने क्लियर करे हैं सब्जेक्ट, वो स्टूडेंट अपना विद ग्रेस को हटाने के लिए IMPROVEMENT FORM फिल कर सकते हैं। ए एबसेंट प्रेजेंट करता है। In case of assignment marks are not entertain, contact the university examination office. अगर आपके सब्जेक्ट में मार्क्स नहीं दिए गए हैं तो आपको एग्जामिनेशन डिपार्टमेंट को इसकी जानकारी देना है। और अगर आपके रिजल्ट में पहले तो गलतियां नहीं होनी चाहिए, अगर आप रिजल्ट प्रिपरेशन में कोई भी गलती है और आपको लगता है कि ये मिस्टेक किया गया है विश्वविद्यालय के अंतर्गत, तो आपके रिकॉर्ड्स को वेरीफाई करके अगेन आपका रिजल्ट प्रदर्शित कर दिया जाता है। ऑल राइट, सो इस तरीके से आप अपना मार्क्स चेकआउट कर सकते हैं। जानकारी के लिए बता दो, 100 में से 35 मार्क्स पासिंग होता है, 70 में, अ, 70 में से 25 मार्क्स पासिंग होता है और 30 में से आपका 11, अ, मार्क्स पासिंग होता है असाइनमेंट में। ओके, बाकी आपको किस तरीके से रिजल्ट चेकआउट करना है उसका प्रोसेस मैंने आपके साथ शेयर कर दिया है, लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया, आप वहां से भी चेकआउट कर सकते हैं। रेगुलर कोर्स की अगर मैं बात करूं, जनवरी 2022 सेशन रहेगा। यहाँ पर बीए कोर्स के बारे में बताया गया है, बैचलर ऑफ ज्योग्राफी का है, बैचलर ऑफ मैथमेटिक्स का, ओवरऑल हर एक कोर्स का रिजल्ट, अ, विश्वविद्यालय के अंतर्गत अपडेट कर दिया गया है। मैथमेटिक्स हो गया, योगा, कॉमर्स, साइंस हो गया बीएससी का, एंड डिप्लोमा कोर्सेज के हो गए, यहाँ पर इकोनॉमिक्स हो गया, एजुकेशन हो गया, इंग्लिश हो गया, history, Hindi, public administration, political science, Sanskrit, sociology, yoga, commerce, botany, आपका केमिस्ट्री, मैथमेटिक्स, फिजिक्स, जियोलॉजी का रिजल्ट अपडेट किया गया है। और यहाँ से अगर आप अपना सितंबर 2022 सेशन सेलेक्ट करेंगे, बीबीए हो गया, बीएड हो गया, बीएड स्पेशल हो गया आपका, आफ्टर दैट बीएचएम हो गया, बैचलर ऑफ लाइब्रेरी साइंस हो गया, बीएससी हो गया, and tour and travel management हो गया, सर्टिफिकेट कोर्स की जानकारी दिया गया है। आफ्टर दैट यहाँ पर आपका डिप्लोमा कोर्स की जानकारी दिया गया है। और इसके बाद आपका इकोनॉमिक्स हो गया, एजुकेशन हो गया, इंग्लिश, ज्योग्राफी, जियो इन्फॉर्मेटिक्स हो गया, हिस्ट्री हो गया, हिंदी हो गया, होम साइंस हो गया, जर्नलिज्म एंड मास कम्युनिकेशन हो गया, ज्योतिषी, मैथमेटिक्स, पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन और पॉलिटिकल साइंस और psychology, Sanskrit, sociology, yoga, master of business, master of commerce, master of performing arts and botany, chemistry, आपका जियो इन्फॉर्मेटिक्स हो गया एंड मैथमेटिक्स हो गया, physics and, uh, geology, social work, tourism, travel management और इसमें इन्वायरमेंटल साइंस का भी अपडेट कर दिया गया है। एम एस सी ई एस 20 और M S C E S, uh, 21 का, सो आप लोग चेकआउट कर सकते हैं BACK IMPROVEMENT और MAIN result. So guys that's end for the video. अगर आपको वीडियो हेल्पफुल लगा हो तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा। Thank you guys, thank you for watching and thanks for your lots of support.